तो स्वागत है आपका Gyapan Academy के इस ट्वेल्व क्लास के Geography के वीडियो में। बहुत ही शानदार Objective क्वेश्चन आप देखते हैं कितना टिक कर पाते हैं, बहुत मस्त क्वेश्चन है और पहला ही क्वेश्चन का जवाब आप लोग दीजिएगा। यहाँ पहला क्वेश्चन है कि 2011 के जनगणना के अनुसार Kis rajy का जनसंख्या घनत्व सबसे अधिक है, मतलब सबसे ज़्यादा घना लोग कहाँ पे हैं। ठीक है, ये 2017 और 2020 में पूछा गया है, आप बताएं तो बिहार का है। कहाँ पे सबसे ज़्यादा जनसंख्या घनत्व है? बिहार में। आपको यहाँ देख सकते हैं बिहार का जनसंख्या घनत्व भी लिख दिए हैं, यहाँ पे यूपी का भी लिख दिए हैं और यहाँ बांग्लादेश का यानी पश्चिम बंगाल का भी लिख दिए हैं, बांग्लादेश के पड़ोसी का। अगला क्वेश्चन शानदार है और इसका आंसर आप लोग क्या दे पाएंगे, बहुत मस्त क्वेश्चन है। भारत में सर्वाधिक जनवृद्धि की अवधि, मतलब सबसे ज़्यादा जनसंख्या में जब वृद्धि हुई थी तो कब हुई थी? तो यहाँ पे देखिए आपका ऑप्शन में यहाँ टिक कर दिए उन्नीस सौ इक्यावन, इक्यानवे से लेकर के 2001, 10 साल पर जनगणना होता है ना, तो 10 साल का अंतर ले, इसमें बहुत ज़्यादा वृद्धि हुई थी, इसको टिक कर लीजिएगा बाबू। ठीक है, अगला क्वेश्चन यहाँ पे देखिए तो अगला क्वेश्चन है, थोड़ा इधर उधर ऑप्शन हो गया है। तमिलनाडु में कौन भाषाओं, कौन भाषाई परिवार प्रमुख है, सबसे ज़्यादा कौन सा भाषा बोला जाता है? तो द्रविड़ आपको पता होना चाहिए। तमिलनाडु उधर नीचे वाला इलाका जितना भी है ना, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, वहाँ पे द्रविड़ जाति ज़्यादा रहते हैं। ठीक है, यहाँ देखिए अगला क्वेश्चन आते हैं, बहुत ही मस्त क्वेश्चन है। ठीक है, आपको पता भी होगा सबसे ज़्यादा लोग पूरे भारत में किस राज्य में शिक्षितों की प्रतिशत सर्वाधिक है, सबसे ज़्यादा पढ़े लिखे लोग कहाँ हैं? तो केरल। केरल कहाँ है? इंडिया के मैप में यहाँ करेला जैसा एक दिखेगा आपको फिगर, वही केरल है जहाँ सबसे ज़्यादा पढ़े लिखे लोग होते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है किस नगरीय क्षेत्र में प्रवासी संख्या का अंश सर्वाधिक है? प्रवासी का मतलब समझते हैं, मतलब अपने राज्य से दूसरे राज्य में कमाने के लिए लोग जाते हैं, काम करने के लिए जाते हैं ना। ठीक है, तो किस राज्य में सबसे ज़्यादा लोग काम करने गए हैं? तो देखिएगा मुंबई सबसे ज़्यादा लोग काम करने जाते हैं। पहले के लोग नहीं बोलते हैं कि मुंबई कमाने गए हैं, तो वही वाला मुंबई वाला हो जाएगा। ठीक है, प्रवासियों की संख्या वहाँ ज़्यादा है, वहाँ मुंबई के लोग कम और दूसरे राज्य के लोग ज़्यादा है, मुंबई हमको जम गई, वही वाला। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन का आंसर देखिए तो यहाँ पे 2011 भारत की कितनी प्रतिशत जनसंख्या गांव में निवास करती है? तो आप बताइए कि 2011 के जनगणना के अनुसार भारत में गांव में भी तो लोग रहते हैं ना, तो कितना प्रतिशत? तो भाई शहर में कम लोग रहते हैं, लेकिन गांव में अड़सठ पॉइंट आठ प्रतिशत लोग गांव में निवास करते हैं। ये आपको समझ में आया होगा, समझ में आया होगा ना, तो सेशन को थोड़ा ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। ठीक है, अगर ऐसा लग रहा हो कि सेशन मज़ेदार है तो सेशन को शेयर कीजिए। यहाँ देखिए 2011 के जनगणना के अनुसार भारत में गांवों की संख्या कितनी थी? बाप रे, 2011 में जब पूरा घर भी गिनाता है ना, जनगणना में हर चीज़ गिनाता है, कितना लड़का, कितना लड़की, कितना बच्चा, कितना पैदा हुआ, कितना लोग मर गए, ये सब गिनाता है। तो 2011 के अनुसार आपको बताना है कि कितना जन, कितने गांवों की संख्या थी, तो चौंसठ हज़ार आठ या चौंसठ हज़ार आठ सौ सड़सठ था। ठीक है, याद रखिएगा, यहाँ पे नीचे लिख, नीचे लिख भी दिए कि चौंसठ हज़ार, चौंसठ हज़ार आठ सौ सड़सठ था, जिसमें ये इतना उनसठ हज़ार सात, यहाँ पे मिस्टेक हो गया है थोड़ा सा, यहाँ पे हो जाएगा, यहाँ पे उनसठ हज़ार सात सौ, उनसठ हज़ार नहीं पाँच लाख हो गया, यहाँ इकाई दाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख, छः लाख चालीस हज़ार होगा, सॉरी छः लाख चालीस हज़ार आठ सौ सड़सठ हो जाएगा। और यहाँ पे हो जाएगा पाँच लाख संतानवे हज़ार लोग बसे थे, दूसरे जगह से आके बसे थे, ठीक है, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान ने कितनी भाषाओं को मान्यता दी है? बाप रे, बहुत सारा भाषा है ना भारत में, लेकिन मात्र 22 भाषा को ही भारत के संविधान ने मान्यता दी है। और यह भाषा अनुसूची 8 में है। किसमें है? अनुसूची 8 में है, इसको भी आप याद रखेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ अगला क्वेश्चन बहुत ही मज़ेदार है, थोड़ा जूम आउट करते हैं, ऐसे हो गया। अगला क्वेश्चन है कि सन 2001 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से Kis rajy me नगरीय जनसंख्या का अनुपात सर्वाधिक है? सबसे ज्यादा नगर माने छोटा मोटा शहर सबसे ज्यादा Kis rajy में? तमिलनाडु वगैरह। नीचे में जो ये तमिलनाडु यहाँ पे आता है ना, केरल से हट के, वहाँ पे नगरीय अनुपात अधिक है, सर्वाधिक है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा एक समूह भारत का विशालतम भाषाई समूह है? सबसे ज्यादा भारत में कौन सा ऐसा विशालतम भाषाई समूह है? तो यहाँ पे चीनी, तिब्बती, ऑस्ट्रिक या फिर भारतीय आर्य। तो याद रखिएगा ये वाला भारतीय आर्य हो जाएगा यहाँ पे सबसे ज़्यादा। अरे भारत में है तो भारतीय आर्य ही होगा ना, ठीक है। तो ये आपको समझ में आएगा, जो कि कितना प्रतिशत है? 73% है, इसको याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन बहुत ही शानदार है। निम्नलिखित में से कौन सा भारत का पुरुष प्रवाह का कारण है? कौन सा, मतलब पुरुष प्रवाह का मतलब होता है एक जगह से पुरुष दूसरे राज्य में क्यों जाते हैं? भाई रोजगार के लिए जाते हैं, काम और रोजगार के लिए जाते हैं, ऐसा थोड़ी है कि शादी ब्याह करने के लिए जाते हैं, ऐसा नहीं है। सबसे ज़्यादा लोग काम करने के लिए जाते हैं। आपको टिक भी आंसर हम कर दिए हैं यहाँ पे। अगला क्वेश्चन, कौन से जनगणना संशोधन में जन्म स्थान और निवास की अवधि सम्मिलित है? एक जनगणना हुआ था, हर साल 10 साल पर होता है ना, उसमें उस जनगणना के अनुसार बताया गया कि अब से कहाँ जन्म हुआ है, और जन्म हुआ है तो कहीं दोबारा क्या करते हैं, जहाँ जन्म होता है वहाँ सब लोग थोड़े रहते हैं, कहीं दूसरे जगह निवास करने लगते हैं। तो वो कौन से जनगणना में? 1961 के जनगणना में हुआ था। अगला क्वेश्चन है, वर्ष 2001 जनगणना के अनुसार भारत की जनसंख्या क्या थी? ये क्वेश्चन है। तो यहाँ देखिए 2001 के अनुसार भारत की जनसंख्या यहाँ पे हो जाएगा 102.9 करोड़ हो जाएगा। कितना हो जाएगा? 102.9 करोड़ 2001 में जनसंख्या थी। और 2011 में बता सकते हो कितनी जनसंख्या थी? तो 11 का डबल कर लो 121 करोड़, ये आपको हम बताए थे। अगला क्वेश्चन यहाँ देखिए 14 नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से Kis rajy में सर्वाधिक संख्या में अप्रवासी आते हैं? तो सबसे ज्यादा महाराष्ट्र आते हैं ना, सबसे ज्यादा महाराष्ट्र मुंबई वही है, ठीक है। 15 नंबर क्वेश्चन है कि भारत में प्रवास का निम्नलिखित धाराओं में से कौन सी एक धारा पुरुष प्रधान है? तो देखिए सबसे ज्यादा लोग गांव से नगर के तरफ जाते हैं, तो आपका आंसर नंबर बी हो जाएगा, गांव से नगर के तरफ जाते हैं लोग।
अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस नगरीय समूहन में प्रवासी जनसंख्या का अंश सर्वाधिक है? तो आपको पता होना चाहिए मुंबई में सबसे ज़्यादा प्रवासी हैं, अभी तो बताएं कि मुंबई में सबसे ज़्यादा नगरीय प्रवासी हैं। अगला क्वेश्चन है, 2001 के जनगणना के अनुसार भारत में कितने लाख लोगों का प्रवास हुआ है? तो 50 करोड़ यहाँ पे जो लोग हैं यहाँ पे इनका प्रवास हुआ है। कितने लाख होगा ना, सॉरी ये मिस्टेक हो गया, 50 करोड़ नहीं 50 लाख होगा। यहाँ पे क्या होगा, 50 लाख आंसर होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो, निम्नलिखित में से कौन से पड़ोसी देश का सबसे अधिक प्रवासी है? तो पता है ना भारत ये हो गया भारत, अब भारत के साइड में है बांग्लादेश, तो सबसे ज़्यादा बांग्लादेश के लोग भारत में आते हैं, ठीक है, प्रवासी करने या नौकरी वगैरह करने, तो बांग्लादेश इसका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कितने लोग 110 देशों में फैले हुए हैं? यानी कि भारत के कितने लोग और भी अदर कंट्री में फैले हुए हैं, लगभग 110 कंट्री में फैले हुए हैं, तो 2 करोड़ लोग ये फैले हुए हैं, ये आप याद रखिएगा। एट लास्ट क्वेश्चन यहाँ पे हो जाएगा, बहुत ही मज़ेदार और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन, दो बार पूछा गया ये। 2002 में भारत ने अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी से हुंडी कितना डॉलर प्राप्त किया? अब कहिएगा सर ये हुंडी क्या होता है? तो हुंडी मतलब वही पैसा, कर्ज जो किसी से लिया जाता है या फिर कमा के जो पैसा, चेक समझते हैं ना, वही समझ लीजिए। तो अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी जो लोग विदेश में रहते हैं और वो भारत को कितना पैसा भेजे हैं, तो यहाँ पे 2002 के हिसाब से 110 अरब डॉलर अमेरिकी डॉलर भेजे हैं, अमेरिकी डॉलर याद रखिएगा। तो उम्मीद करते हैं कि ये आपको सेशन अच्छा लगा हो, अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और आपका Geography बहुत ही जल्दी कंप्लीट करके और हिस्ट्री को भी कंप्लीट करके आपको याद करने में परेशानी नहीं होगी, उसका टेंशन नहीं लेना। तो फिर मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में अगले लेसन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।